Bazball बना England cricket team का सबसे बड़ा दुश्मन। आप सबको ही पता है कि Bazball England cricket team की एक स्ट्रेटजी है जो वो टेस्ट में अप्लाई करते हैं, लेकिन अब Bazball उनका काम नहीं आ रहा है। जब से वो इंडिया के साथ टेस्ट मैच खेल रहे हैं, पहले दिन तो उनकी हालत जो थी वो खस्ता ही नजर आई, बल्कि Bazball नहीं बल्कि यशस्वी जायसवाल ने दिखाया कि असली Bazball होता क्या है।
बिल्कुल।
अब भारत के एक पूर्व क्रिकेटर हैं aakash chopra, उन्होंने एक बहुत बड़ा बयान दे दिया है England cricket team के ऊपर। उन्होंने बोला है कि Bazball की वजह से अभी तक इंग्लैंड सारे ही टेस्ट मैचेस जीतती हुई आ रही थी, लेकिन अब Bazball की वजह से ही वो ये सीरीज 5-0 से हार कर जाएगी।
बिल्कुल श्वेता, जिस तरीके से Bazball इनका स्ट्रेंथ हुआ करता था, जिस तरीके से वो अपना स्ट्रेंथ बनाते थे, हर मुकाबले में उसका प्रदर्शन करते थे, लेकिन अब कहीं ना कहीं उनका जो स्ट्रेंथ है उनकी वीकनेस में तब्दील हो गया और उनका जो उनके हार का रोड़ा बन रहा है जिस तरीके से वो परफॉर्म कर रहे हैं। और साथ ही साथ इसी मुकाबले में यशस्वी ने भी दिखा दिया कि आखिर Bazball होता क्या है। जिस तरीके से उन्होंने परफॉर्म किया, जिस तरीके से उन्होंने अस्सी रन की शानदार पारी खेली, तो कहीं ना कहीं एक तमाचा था इंग्लैंड के खिलाड़ियों के ऊपर।
बिल्कुल, जिस तरह से इंग्लैंड का भी गेम चल रहा है, हमें लगता नहीं है कि ये मुकाबला तो वो जीत पाएगी पहला टेस्ट।
बिल्कुल
हालांकि हम पांच मुकाबलों का तो हम अभी कुछ नहीं कह सकते क्योंकि इंग्लैंड ऐसी टीम है जो कभी भी कमबैक कर सकती है, लेकिन अभी फिलहाल इस मुकाबले की बात करें तो इंग्लैंड की हालत बहुत ही ज्यादा बेकार नजर आ रही है।
कुछ भी कर सकती है।
उन्हें समझ ही नहीं आ रहा कि हम बॉलिंग कैसे करें या फिर बैटिंग कैसे करें, क्योंकि पिच जो है उनके साथ बहुत बड़ा खेल खेल रही है।
बिल्कुल।
उन्हें समझ नहीं आ रहा कि उन्हें करना क्या है आखिर इंडिया के पिचेस पर।
बिल्कुल, और सबसे बड़ी बात कि इंडियन टीम्स के वो टाइम टू टाइम विकेट उन्होंने निकाला, बड़े बड़े विकेट, रोहित शर्मा को आउट किया, यशस्वी जायसवाल को आउट किया, श्रेयस अय्यर, शुभमन गिल, सबका विकेट निकाला, लेकिन इंडियन टीम को उसका उसका प्रभाव पड़ते हुए हम नहीं देख पा रहे कि अगर कोई खिलाड़ी आउट हो रहा है, अस्सी रन पे आउट होके गए थे जायसवाल, लेकिन उसका एक परसेंट भी जो फर्क पड़ा हो इंडियन टीम पे कि स्कोर जो हो उसकी गति रुकी हो।
हम्म
पहले भी सेशन में सौ रन से ज़्यादा बना था, दूसरे सेशन में भी सौ रन से ज़्यादा बना, तो गति नहीं रुक रही है। हर एक खिलाड़ी अपना बेस्ट कर रहा है, हर एक खिलाड़ी फॉर्म में नजर आ रहा है। हाँ, कुछ खिलाड़ी आउट हुए, गिल अच्छा नहीं कर पाए, रोहित शर्मा नहीं आउट अच्छा कर पाए, आउट हो गए, तो उधर यशस्वी ने पारी संभाली थी, फिर केएल राहुल ने पारी संभाली और बीच में श्रेयस अय्यर भी ठीक ठाक खेल के गए, तो भारत को परेशान नहीं कर पा रहा इस समय इंग्लैंड।
हम्म बिल्कुल, चलिए एक बार नजर डालते हैं aakash chopra के स्टेटमेंट पे कि उन्होंने क्या कहा है England cricket team के बारे में। Bazball के कारण सीरीज में इंग्लैंड का 5-0 से सफाया तय है। हमने Bazball के बारे में बहुत सी बातें सुनी, लेकिन अब क्या देख रहे हैं, ये Bazball नहीं है बल्कि जैस बॉल है। यशस्वी जायसवाल ने दिखाया है कि test cricket कैसे खेलना चाहिए। जब से इंग्लैंड ने Bazball खेलना शुरू किया, टेस्ट सीरीज नहीं हारी है, लेकिन इस सीरीज में हारेगी। यहाँ पे क्लियर aakash chopra ने बोला है कि Bazball की वजह से इंग्लैंड को टेस्ट सीरीज हारना पड़ेगा, क्योंकि टेस्ट की ब्यूटी यही होती है कि आप धीरे धीरे टिक कर खेले, बल्लेबाजी करें, लेकिन एक ये नया ट्रेंड इंग्लैंड लेकर आई है कि वो Bazball खेलते हैं, जल्दी जल्दी मतलब रन्स बनाते हैं, स्कोरबोर्ड पे रन्स लगाते हैं और सामने वाली जो बॉलिंग टीम होती है उसे प्रेशराइज करने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, और जिस तरीके से वो प्रेशर डालने का उनका स्ट्रेटजी रहता है वो फेल हो गया। जिस तरीके से भारतीय स्पिनर ने उन पर प्रेशर डाला और बैक टू बैक विकेट निकाले, और सच कहा aakash chopra ने कि ये bazball फेल हो गया और यहाँ जायसवाल दिखा, और जिस तरीके से जायसवाल ने खेला काबिले तारीफ था और उन्होंने दिखा दिया क्या होता है bazball और अच्छा परफॉर्म किया।
हम्म।
और जैसा कि वो कह रहे हैं कि 5-0 से ये सीरीज़ जो है इंग्लैंड हार जाएगी, तो इस पर अभी कुछ कहना तो श्वेता मेरे हिसाब से सही नहीं होगा ये निर्णय, क्योंकि अभी तो बहुत टाइम बचा है और कुछ भी हो सकता है। जैसा आपने बताया कि इंग्लैंड को कम आंकना गलत होगा, कभी भी कुछ भी कर सकते हैं और अभी तो मैच स्टार्ट ही हुआ, आज दूसरा दिन है, तो इस पर कुछ कहना गलत होगा। लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि इंडियन टीम को ये सीरीज़ हराना मुश्किल है।
बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और सच बोलो दिव्यांशु तो मुझे bazball का इतना ज़्यादा नज़र भी नहीं आया इंग्लैंड का, जो उनकी स्ट्रेटजी होती थी, कहीं भी किसी भी देश में जाते थे, अपने देश में खेलते थे तो bazball स्ट्रेटजी अपनाते थे, लेकिन इंडिया के सामने वो स्ट्रेटजी फेल होती हुई नजर आई।
बिल्कुल। बिल्कुल।
कल पूरे दिन लगभग इंग्लैंड ने बल्लेबाजी करी, लास्ट के एक घंटे सवा घंटे इंडिया ने बल्लेबाजी करी, लेकिन स्टार्टिंग में जब बेन डकेट आए थे, उसके जैक क्रॉली आए थे, तो थोड़ा लग रहा था एग्रेसिव अप्रोच के साथ है, bazball दिखा रहे, लेकिन उसका जैसे विकेट गिरने शुरू वैसे इनका bazball पता नहीं कहाँ चला गया, बिल्कुल स्लो स्लो बल्लेबाजी की।
बिल्कुल।
फिर लास्ट में बेन स्टोक्स ने थोड़ी कप्तानी पारी खेली, उसके बाद से इनका थोड़ा स्कोर यहाँ तक पहुंचा था, वरना तो फिर कुछ नहीं हो सकता था इनका। और अभी इंडिया दिखा रही है असली bazball क्या होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, और जिस तरीके से ये bazball की बात करते हैं, जितना इन्होंने पूरे दिन में रन बनाए, आखिरी एक घंटे में सिर्फ इंडिया बल्लेबाजी की, एक से सवा घंटा, पूरे दिन में इनके बल्ले से 246 रन आए थे और उसका लगभग आधा इंडियन टीम ने मात्र डेढ़ घंटे, एक घंटे सवा घंटे में कर, कंप्लीट कर दिया था।
हम्म।
तो bazball तो दिखाई दिया भारतीय टीम ने क्या होता है, जिस तरीके से बल्लेबाजी करके दिखाया, जिस तरीके से गेंदबाजी हुई, बहुत अच्छा था।
बिल्कुल, बाकी आप aakash chopra के इस स्टेटमेंट से कितने ज़्यादा सहमत हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।